डिफिनेटली 21,000 में ये काफी अच्छा फोन है, बग सारे ही फोन में होते हैं, इसमें भी है, जो कि फिक्स हो सकती है, बट यार देखो, अगर वो पर्टिकुलर बग फिक्स हो जाता ना, तब तो मैं ये आग बन करके तुम्हें रिकमेंड कर सकता था 21,000 के प्राइस में, तो गाइस, आज हम बात करेंगे Moto Edge 50 Fusion के बारे में, इसे मैं अभी almost 30 days से यूज़ कर रहा हूँ, वैसे तो 35 days से उपर हो गए, यूज़ करते हुए, तो यार देखो, problems की बारे में सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि ये 21,000 का offers लगा के तुम्हें पढ़ेगा, अगर तुम 8GB, 128GB ला variant लेते हो, और ये expandable नहीं है, dual sim लगता है, 5G support करता है, तो ये चलो अची चीज़ है, बट मैं इसके सारे segment में, built में, display में, software में, camera में, सब में मुझे इस एक महिने में प्रॉब्लम हुई है, और ठीक है, बहुत जादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ये fix हो सकती है, बट चिल देखो, मेरी responsibility है कि प्रॉब्लम के बारे में बात करूँ, क्योंकि तुम ये video देखके मन बनाओगे लेने का, तो अची चीज़ है, बुरी चीज़ है, दोनों ही पता होना चाहिए तुम्हें, तो सबसे पहले शुरू करते है, इसके build से, built wise premium लगता है, time नहीं लूँगा, vegan leather है, अच्छी quality की है, उपर तो तुम्हें या पर प्लास्टिक का frame देखने हो मिलता है, light weight है, premium लगता है, अच्छी चीज़ है, तो overall build quality अच्छी है, बट इसका haptics मुझे अच्छा बिल्कुल नहीं लगा है, थोड़ा low है, एक्दम premium नहीं लगेगा, तो ये ध्यान रखना, उसके अलावा, जो fingerprint की placement है ना यार, वो थोड़ा नीचे दे रखा है, तो वो कभी-कभी problem होती है, एक चीज़ और है, fingerprint scan करने में थोड़ा late होता है, अगर तुमने scan किया, तो 1-2 second का time लेगा, एकदब instant open नहीं होता है, even log भी करोगे ना, तो अबल सी चीज़े नहीं है, इस price पे भी, इसके अलावा, build quality में no issue, अचा, dual speaker है, dolby at more support करता है, तुम थोड़ी voice को और enhance कर सकते हो, इसकी से जो speaker की loudness है, उसको भी, बट मैं एक बार speaker की loudness सुना देता हूँ, कैसी यह है, यह full volume है, तो देखो, speaker ना, पंची है, बट थोड़ी loudness और ज्यादा हो सकती थी, ऐसा मेरा मानना है, मुझे लगा है, थोड़ा loudness और बेटर होती, तो अच्छी होती, बट हाँ, ओवरॉल ना, तुमें मजा आएगा, अगर तुम इसमें multimedia consume करते हो, movies देखते हो, Netflix देखते हो, तो अ regular glass 5 का protection देखने को मिलता है, तो ये एक अच्छी चीज है, एंड यहाँ display ना, बहुत ही जादा पंची है, तो ये एक अच्छी चीज है, मुझे display की quality अच्छी लगी है, एक immersive experience मिलेगा, speakers बगरा अच्छे हैं, बट थोड़ी सी loudness की कमी लगी है, उसके अलावा, 1600 nits की peak brightness द बहुत बड़ी बात नहीं है, इवन मैं भी HDR में content consume नहीं करता हो, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, बस मैंने तुम्हें ये inform कर दिया, कि HDR support नहीं करता है, ना ही Netflix में, ना ही YouTube में, हाँ YouTube में 4K पे तुम देख सकते हो, quality अच्छी आती है, quality में कोई issue नहीं है, immersive display है, अच् तुम Wi-Fi calling use करते हो, तुम मत करना, बहुत मुश्किल है, मतलब बहुत ही गंदा experience मिलेगा, तो Wi-Fi calling इसमें बिलकुल भी अच्छी नहीं है, उसके लाबा, एक चीज़ है, ये I don't think कि bug है, या network वाली problem है, क्योंकि ये other phones में नहीं हो रही है, particularly मेरे वाले phone में हो रही है, भा अगर तुम्हारे पास ये है, या तुम्हारे जानने वाले के पास है, तो वो 20 मिल्ट में auto call cut हो रहा है किया, और ऐसा कुछ setting नहीं है, तो मैं पहली बता दू, तो अगर ऐसा कुछ है, तो मुझे comment में ज़रूर बताना, क्योंकि मैं बहुत ज़ादा इंट्रेस्टेड हू है, अच्छा है, hello UI ठीक है, मतलब नया नहीं आया है, बट इसमें ना, एक major issue में कोछे क्या लगी है, मैं बताता हूँ, इसकी जो control center है ना, वो बहुत ज़ादा buggy है, थोड़ा सा lag वगरा देखने हो मिलेगा, हाला कि तुम्हारे पास option है, कि तुम इसके पुराने वाले control center में switch कर सकते हो, बट नया वाला UI है, तो अफकोस तुम नया वाला control center use करोगे, तो वहाँ पे भी थोड़ा सा buggyness है, थोड़ा सा lag इधर उधर देखने को मिलता है, वो एक चीज है, एक चीज हो रहा है, देखो अब तक ना, एक महीने से उपर हो गए, मतलब मैं almost 30-35 days से use कर करेंगे, बट यार अभी तक update नहीं आई है, यह एक प्रॉब्लम लगी है, मोटो के साथ, यह consistently यार देखो, मैंने edge 50 pro भी use कर रखा है, edge 50 भी use कर रखा है, किसी में भी update नहीं आई है, तो इनके यह update वाला issue, I don't know, अभी तक fix नहीं हुआ है, यह एक प्रॉब्लम है, एक च software updates आएंगे, उस पर depend करता है, तो यह मैं bug ही कह सकता हूँ, कि animation ऐसी सही रहती है, और जैसे तुम camera app खोलोगे न, उसके बाद भाई, phone अच्छा खासा lag करता है, उससे पहले कोई दिक्कत नहीं होती है, 144 Hz पे चलती है, और almost सारे application में 144 Hz सपोर्ट करता है, बहुत अच्छा experience मिलेगा, बट जैसे ही तुम camera app खोलते हो, भाई वहाँ पे issue आना शुरू होती है, पहला तो camera app थोड़ा lag करता है, यह मैं आगे भी बात करूँगा, इसके पारे में detail कि क्यों lag करता है, बट हा, camera app लैग करता है, उसके बाद एनिमेशन जैसे तुमने तिन चार आप उसके एक issue लगी है, बट उसके अलाबा यार अच्छी चीजी के बारे में बात परू, customization दे रखा है, गूगल डाइलर है, अगर तुम record करते हो, तो सामने वाले को पदा चलेगा, call recording करने पे, बट हा, यह अलग-अलग जोगार होता है, एड बहुत सारे features है, जैसे इसमें secure folder का option ह जो भी motors के applications है, उसके लाबा कोई bloatwares नहीं है, उसके लाबा यह chop-chop feature है, तो यह मैं सारे वीडियो में दिखाता हूँ, बहुत handy होता है, अगर तुम यह use कर रहे हो, तो उसमें पता होगा, तो भाई, देखो software experience ना अच्छा रहता है, बट यह जो particularly मैंने lag का बात किया, जो हलका सा control center में lag है, यह है, बट बहुत बड़ी चीज नहीं है, ठीक है, यह तुम्हारे experience को खराब नहीं करेगी, बट क्योंकि मैं review कर रहा हूँ, तो मुझे वो छोटी-छोटी चीजे भी देखनी पड़ती है, तो यह चीज देखो हो रही है, बट हाँ, animation, overall, display की smoothness, य मुझे कोई problem नहीं है, जब camera आप खुलोगे, तो तुम्हें animation में भी थोड़ा सा lag देखने हो मिलेगा, और थोड़े time बार ठीक हो जाता है, तो यह एक proper bug है, problem नहीं कहूंगा, bug है, जो कि fix हो जाएगी software update से, बट भाइ, problem तो यह ही है, कि software update ही नहीं आ रही है, तो यह performance की बात करूं, तो snapdragon 7S Gen 2 देखने को मिलता है, UFS 2.2 है, and LPDDR 4X RAM है, देखो, RAM issue कोई दिक्कत नहीं है, RAM management अच्छे से करता है, background में apps रहती है, जादा refresh नहीं होती है, बट जो UFS 2.2 है न, वो यहां देखो, problem कर रही है, वो मैंने camera वाला जो बताया था न, वो UFS 2.2 के नहीं हो रही है, क्योंकि camera न अच्छे से handle नहीं कर पा रहा है, जो भी थोड़ा लाग है न, UFS 2.2 भाई, देखो, एक problem तो है, हाला कि read, write, speed बगरा अच्छी आती है, अन्तु तो scores अच्छे आते है, and अगर तुम game खेलने का सोच रहे हो, तो देखो, यार, यह gaming phone नहीं है, but still, smooth plus extreme में, तुम उसमें 50 fps तक gaming कर सकते हो, without any issue, कोई दिक्कत नहीं होती है, and एक चीजसे में impressed हुआ, शुरू-शुरू में न, मुझे लग रहा था कि थोड़ा heat हो रहा है, हाला कि weather भी तब बहुत जादा खराब था, बहुत ही जादा गर्मी थी, but अभी weather थोड़ा cool down हो रही है, तो अब मैं जब use कर रहा हूं, तो मुझे भाई, definitely, बहुत जादा heat नहीं हो रहा है, and पहले ये 43 degree तक जा रहा था, 44 degree तक, तो वो थोड़ी heat तो हो रही थी, and वो weather वाला problem था, phone में problem नहीं था, क्योंकि इसका पुराना version है, उसमें problems थी heating की, and इसमें अभी heating बह होगी, thermal throttle बहुत जादा नहीं करता है, and अगर तुम HDR extreme में खेलोगे, तो 40 fps तक मिलेगा, but I know कि smooth plus extreme में ही सारे लोग खेलेंगे, तो भाई, 50 fps, 55 fps भी जाती है, 60 fps continue नहीं रहती है, but 50-55 अराम से दे देती है, तो gaming कर सकते हो, बढ़ हाँ, ये gaming phone नहीं है, वो चीज़ ध्यान नहीं है, क्योंकि 6-7 घंटे का screen on time दे रही है, ये एक अच्छी चीज है, उसके लावा, थोड़ा सा यार, देखो, software में bug है, and वो battery वाले area में भी दिखता है, बहुत अच्छे से ये, मतलब, battery वाला section खोलेगे न, तो वहाँ पे अच्छे से नहीं दिखाएगा, कितना use अच्छा work कर रहा है, कोई problem नहीं है, बैटरी में, and charging वगरा भी 45 minutes में full charge हो जाती है, even अभी video करने से पहले न, मैंने zero में कर रहा था, just मैंने लगाया है, timer start किया है, exactly 44 minute में ये full charge हो गई है, हाला कि मैं switch off करके charge कर रहा था, तो ये एक चीज है, बाकि ideal drain की बात करू, 3-4% क ideal drain है, जो कि बिलकुल normal होता है, तो बैटरी में कोई issue नहीं है, अराम से तुम एक दिन का battery backup expect कर सकते हो इससे, अगर तुम moderate use भी करते हो, बाकि यार बात करते हैं, camera की, देखो यहाँ पे न, issue है, तो issue से पहले कुछ अच्छी चीज़े बताते है, देखो front camera से यार, photos अच् तो यह तो मुझे अच्छी चीज़ लगी है, हाँ, back camera में भी light control अच्छा है, थोड़ा सा inconsistency देखो अभी भी है, ultra wide and जो इसका normal वाला photos होता है, उसमें बाकी color consistency में, हाँ, boosted हलका सा लगता है, बहुत जादा नहीं है, अभी तो पहले तो moto बहुत ही जादा boosted करता था color, अभी काफी हद तक natural रहता है, बट still, यहाँ पर थोड़ा सा saturation high मिलेगा, और यह लोगों को अच्छा भी लगता है, तो इसमें कोई शिकायत नहीं है, यह मुझे भी personally पसंद आता है, portrait mode अच्छा है, light control अच्छा करता है, and देखो portrait mode ना back में, अभी भी हलका हलका inconsistency है, updates आ शिकायत करने का room भी नहीं है, बट still देखो, जो जो problems मैंने अभी तक बताई है न, वो बहुत जादा major problem नहीं है, वो एक software update से ठीक हो सकते है, या तुम अपने settings में भी जाके उसे ठीक कर सकते हो, जैसे मैंने बोला control center वाला problem, वो ठीक कर सकते हो, हाँ, एक problem जो major है न, वो ह से 3 सेकंड ले लेता है, ये एक problem है, जैसे तुमने camera app खोला, बंद किया, उसके बाद तुम कुछ भी software खोलोगे, तो वहाँ पर lagness देखने को मिलेगी, तो ये definitely एक major issue है, जो motor को बहुत ही जल्दी solve करनी चाहिए, और ये software issue से solve होगी की नहीं, ये तो motor को ही पता हुआ, क्य ये light control अच्छा लगता है, मुझे moto की जो video processing है, वो अच्छी लगती है, बट जब यहाँ पर ultra wide पे switch करते हो ना, तो थोड़ा सा यहाँ पर lag तुम्हें देखने को मिलेगा, to be honest, हाँ 1X से 2X पर lag नहीं हो, ultra wide में lag थोड़ा देखने को मिलता है, और कहीं कहीं पर frame skip कर जा र तो यह एक problem मुझे लगी है video में, बट इसके अलावा जो color processing है, एंड जो quality है video की भाई, वो अच्छी है, बस थोड़ा सा frame skip करता है, तो देखो यार, यह तो बुराईया अच्छा यहाँ चलते रहेगी, बट main मुद्धे पे आते है, तुम्हें यह phone लेना चाहिए कि नहीं 20,000 के price में, बट अभी भी मैं तुम्हें recommend कर सकता हूँ, वो bug होनी के बाबजू, बहुत ज्यादा hindrance नहीं आएगा तुम्हारी user experience में, बट हाँ थोड़ा सा अब देखो problem तो होगा, to be honest, बट overall आर देखो camera के photos अच्छे आते हैं, performance अच्छी है, इस price को consider करूं तो, build अच् 20,000 में ये recommend कर सकता हूँ, Moto Edge 50 Fusion, अच्छा phone है, इवन अगर तुम Moto Edge 50 Fusion and Moto Edge 50 में confused हो ना, तो मैं तुम्हें बोलूँगा कि go for Moto Edge 50 Fusion, not Moto Edge 50, क्योंकि दोनों का ना, experience same है, and जो problems मैंने इसमें बताया ना, वो Edge 50 में भी है, तो ये तुम्हें अपने दिमाग में रखनी होगी, त तो मेरे हिसाब से जादा value for money Moto Edge 50 Fusion रहेगा, and definitely एक मेने बाद भी मैं तुम्हें ये recommend कर सकता हूँ, बढ़ हाँ, जो problem बताई है, अगर तुम अभी भी लोगे, तो वो problem तुम्हें देखने को मिलेगी, तो अगर उतना risk ले सकते हो, then definitely go for Moto Edge 50 Fusion, बाकि अगर वीडियो अच्छ आ लेना, मिलते है अगले वीडियो